तो एलो एड़ीवन, विल्कम बैक तू मैं चैनल, तो फर्स्ट अफल थैंक्यू मेरा 309 सब्सक्राइबर हो गया, और यह आप लोगी सब्सक्राइब करते हो चैनल को, मेरा उसमें कोई रोल नहीं है, मैं मस् वीडियो बनाता हूँ, आप लोग को चैनल पसंद आता है, तो आ अगर आए से धीरे-धीरे हो रहा है, तो थैंक्यू फरस्ट अफल, थैंक्यू सुमुच, तो हम लोग इस वीडियो में क्या डिसक्स करने वाले है, इस वीडियो में मैंने एक अनॉंस्मेंट किया था, कि हाव टू इन्वेस्ट इन्वेस्ट इन्मूच फंड लाएक प्रो अगर आपको किसी चीज के बारे नहीं पता, तो उसमें कभी भी पैसा डालना नहीं चाहिए, यह मैं इस चीज को रूल को फॉलो करता हूँ, एक्जाम्पल जैसे में को क्रिप्टो कभी समझ में नहीं आया, ठीक है, मेरे को क्रिप्टो कभी नहीं समझ माया, कुछ लोग जबर्दस्ती कूद जाते हैं, क्यों कूद जाते हैं, क्यूंकि देखो, क्रिप्टो करेंसी बहुत जादा भागती थी, ठीक है, काफी न्यूज आपने देखा हो, कि दो क्रिप्टो करेंसी खरीदा बाद में, मिलियनेर बन गया, या कुछ भी हो गया, पता नहीं, मैं उतना follow नहीं करते क्रिप्टो को तो मैं को idea नहीं है तो मैं उस चीज में कभी कूदता नहीं जो कि मैं को समझ में नहीं आया और ये आपको भी करना जाइए आपको अगर कोई चीज समझ में नहीं आ रहा है तो उसमें बीना जाने नहीं कूदो मत कूदो तो मैं कभी भी crypto में नहीं गया, मैंने काफी बार try किया, बहुत सारे apps से मैंने try किया, बट मैं को कभी समझ में नहीं आया crypto, तो मैं कभी घुसने का try ही नहीं किया, मेरा एक रुपए भी नहीं लगा एक रुपए भी नहीं लगा एक रुपए भी नहीं, जबकि मैं बहुत ज बिलकुल समझना है, बिलकुल समझना चाहिए, ठीक है, क्या क्रिप्टो को स्टॉक मार्केट व्यूम हे साथ होगे हैं, तो बिल्कुल समझना चाहिए, ठीक है न, कोई comparison नहीं है, दोनों बहुत अलग है, crypto एक अलग चीज है, उसमें बहुत लोग इंट्रेस्टेड नहीं होते है, बट stock market में क्या इंट्रेस्टेड रहते हैं, हाँ, क्योंकि हर चीज रेगूलेटेड है, तो ज्यादा compare नहीं करें क्योंकि जब आपका base strong रहेगा न, जब आपका fundamental strong रहेगा, तो आप काफी लंबा game खेल सकते हो, ठीक है, एक दिन call या put buy कर लो, मान लोग ट्रेडिंग का भी बात करें, एक दिन आप call या put buy कर लेते हो, ठीक है profit दिग गया, पट क्या ये long term हुआ, ये long term game खेल पाओगे क् ठीक है न, randomly कोई भी fund नहीं buy कर लोगा, तो market में बहुत सारा fund है, अगर आप mutual fund का बात करो, तो में को idea नहीं है, लेकिन अगर number of funds देके तो market में बहुत सारा है, तो कि सब में पैसा डाल दें, तो वो जरुवत से जादा ही over diversification हो जाएगा, ठीक है न, mutual fund में हम लोग क्यों invest करते हैं, diversification के लिए, अगर आप 50 mutual fund में ही पैसा डाल दोगे, तो यह जरुवत से जादा over diversification हो गया, ठीक है, तो आप बोलोगे या, over diversification हो गया, तो मतलब diversification तो अच्छा है, loss कम होगा, profitability ही घट जाएगा, return बहुत घट जाएगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि देखो, कोई stock return देगा, कोई stock return नहीं देगा, कोई stock return नहीं देगा, और एक बात बताओ, mutual fund अब खुद diversify करती है, तो आप अगर 50 fund चूज कर लिए, तो आपका पहला fund भी एक ही company में गया, दूसरा fund भी एक ही में, तीसरा fund भी एक ही में, चौथा fund भी एक ही में, पतलब जो funds है, वो तो व चलो नीचे चलते हैं थोड़ा से यहाँ पर, तो तो तेखो, मैं आपको अब स्धीरे समझाऊँगा, मैंने अगेन मैंने बोला कि मैं अगर चाहूं तो तुरंट खतम कर सकता हो, बत कोई need नहीं है, मैंने जब beginners लिखा है, जब मैंने beginners लिखा है, कि मैं बिल्कुल starting से बता करते हैं, यह मैं हूँ, यह मेरे कुछ दोस्त है, यह मेरे parents है, यह मेरे relatives है, ठीक है, अब यह आप हो, यह आपके कुछ दोस्त है, आपके parents है, आपके relative है, ठीक है, अब एक color और choose करते है, यह आपके कुछ और दोस्त है, यह उनके कुछ relatives है, यह उनके parents है, मतलब आप समझ आप समझ लो इसको 1100 ठीक है 1100 और भी काफी जादा होते है बट मैं आपको एक्जामपल दे रहा हूं तो आप इस चीज को समझो तो मैंने क्या बोला ये कुछ group of people है ठीक है group of people है इनके पास per head कितना पैसा है 500 मतलब 500 रुपीज ये इनके पास per head एक्जामपल के लिए समझना बहुत important है 500 इनके पास है अब ये क्या चाहते है इनका सब चीज सही है इनका salary आ रहा है ठीक है इनके पास सब चीज है खाने को तो इनको क्या चाहिए कि मैं थोड़ा सा पैसा बढ़ा हूं ठीक है इनका view ऐसा यहां पे पैसा डालने से बढ़ता है इसा इनको पता चलता है ठीक है न तो इनके नजर में आता है share reliance का इनके नजर में आता है एक share आता है reliance का जिसका price कितना है 2600 अभी अगर देखें approximately अगर अगर अफली देखें तो 2600 है ठीक है तो reliance का stock price 2600 अब तो इनको क्या लग माल लोग की देखो अब यह आप हो यह आपके friend है यह आपके relative है तो आप सब लोग अपना अलग-अलग पैसा बढ़ाना है ठीक है ना आपके relative के पास अगर कार है तो आपको कार चलाने को देंगे नहीं कहां तुम लेलो मेरा कार ऐसा नहीं होता है आप सब लोग ग्रूप कि में को share market में पैसा डालना है ठीक है तो अब stock market में अगर directly जाते हो अगर आप zero था के through example ले रहा हूं मैं अगर आप zero था के through stock market में directly जाते हो तो आपको क्या आपको मालो कि Reliance company बहुत अच्छी लग रही है ठीक है क्यों अच्छी लग रही है क्योंकि आप देखो Reliance मार जाते हो गए shopping करने के लिए काफी चीज़ है Reliance का Reliance जीओ है अजीओ है बहुत चीज़ है तो आपको लगता है कि नहीं आने वाले समय में जीओ बहुत अच्छा कर सकता है काफी अच्छे plans से उसके future के तो आप चाते हो कि Reliance में इंवेस्ट करना तो एक share का दाम कितना है 2600 आपके पास क 500 आप 500 में 2600 का share कैसे बाई कर लूँ मैं कैसे इंवेस्ट कर लूँ तो देखो यही problem को solve करने हमारा कौन आता है एक मसीहा के जैसा आता है उसको कहते है mutual fund ठीक है इसको कहते है mutual fund अब देखो क्या problem solve किया mutual fund आपका आपको क्या करना था आपको Reliance के stock में इंवेस्ट करना था ठीक है क्यों invest करना था क्योंकि आपको लग रहा था कि आने वाले time में Reliance का business बहुत बढ़ सकता है तो आपको उसके growth में participate करना था आपको उसके growth में participate करना था ठीक है ना वो economy में जैसे contribute कर रहा है आपको भी चाहिए कि मैं उसके growth में participate करूँ बट मेरे पास कितना यार मेर अगर एक आदमी का बात करें तो मेरे पास तो 500 ही है monthly मानलो कि मेरी salary है 1500 ठीक है मेरी salary है 1500 मेरा consumption है मेरी थोड़ी सी normal luxury भी item हो जाता है मतलब मेरा हर चीज का पूरा हो जाता है shock ठीक है necessity भी cover हो जाता है उसमें और कुछ luxuries भी cover हो जाता है मानलो ठीक है तो मेरे पास कितना 1000 म amount बचता है कि मैं इसको invest कर दूँ चाहिए long term में में कुण use आए तो आप यह चाहते हो आपके पास 500 में रिलाइंस में invest करना है आपके पास है stock 2800 का मतलब मार्के में trade हो रहा है तो यह किस तरीके से खड़ी देंगा यह तो नहीं हो पाएगा यह तो नहीं हो पाएगा तो यहीं आता है mutual fund का introduction ठीक है mutual fund अब mutual fund में आता है अब आप समझ गए video नहीं समझे एक बाब आपस rewind करके देखो तो देखो यह है mutual fund क्या होता है कुछ लोग इसका definition देखो गो तो कहता है definition pool of people invest in a fund ठीक है pool of people invest in a fund अभी देखो यह pool of people हो गया Cool of People मतलब ये एकних group of people ठीक है काफी लोग है इसमे आपका भी 500 है मेरा भी 500 है मेरे relative का भी मेरे दोस्त का भी काफी लोग का ठीक है ठीक है na तो सब के पाज 500 है ये क्या करते है ये एक fund को पैसा देदेज्दे ठीक है ये एक fund को मं अब इसे ऐसी हैं अब्हों को पैसे और सब्सक्राइब करो ये ठीक है, HDFC कब है, HDFC बैंक का लगभग 1600 रुपय का है, ठीक है, DMART का में को exactly idea नहीं है, बट roughly समझ लो, 3000 का है, ठीक है ना, exactly मैं ट्रैक नहीं करता है DMART को, तो मैं को नहीं idea, तो DMART माल लो 3000 का है, तो आप बोलोगे, कि मेरे पास तो, आप बोलोगे, कि मेरे पास तो इतना कम प इतने costly stock को कैसे खड़ी दोगे, तो देखो, ये क्या करते है, ना, mutual fund वाले क्या करते है, आपका जो 500 है, ठीक है, इस 500 को इस तरीके से ये divide कर देंगे, कि आपका पैसा सब company में थोड़ा-थोड़ा लग जाए, example, जैसे माल लोग Reliance है, ठीक है, एक HDFC माल लो, और एक हमने लिया था, DMART का example, ठीक है, ये Reliance HDFC bank DMART, अब, अब देखो, आपके पास है 500, आपके पास है 500, अब यहाँ पर एक individual example ले रहे है, क्यों, क्योंकि ये को मैंने क्या बोला, कि आपका 500 रुपया का फायदा आपके relative को नहीं मिलेगा, और आपको वो अपना देंगे, तो individual समझत आप, ठीक है ना, पैसा सबका 500 रुपय जाएगा उस फंड में, बट मैं आपके लेवल पर आपको समझा रहो कि ये आप, ये आपका 500 है, तो आप क्या समझना चाते हो, कि मेरा 500 में Reliance का एक स्टॉक 2600 का मैं कैसे बाई कर पाऊँगा, ठीक है, ये क्या है, ये है मेरा HDFC bank, 1600 अपरोक्स है, DMART 3000 अपरोक्स माल लो, ठीक है, एक्जाक्ली याद नहीं है, अब, अब मेरा 500 रुपीज में, ये रुपीज है, मेरा 500 रुपीज में, ये इतने सारे कमपनी में पैसा कैसे चला जाएगा, क्योंकि ये यार, एकी स्टॉक इतना महंगा है, 2600 का, तो तो देक 500 का 10% पैसा, इसमें डालेंगे 8% पैसा, इसमें डालेंगे हम 5% पैसा, ठीक है, इस तरीके से अपना fund डिसाइड करती है, अब, कौनसी fund कैसे डिसाइड करेगी, तो ये हम आगे समझेंगे, आप अभी basic सा example समझो, कि mutual fund आपका पैसा, सब companies में डिवाइड करती है, तो आप क्या करते हो, कम पैसे में, बड़ी company में पैसा लगा सकते हो, इससे क्या होता है, आपके 500 का diversification हो जाता है, अब समझते हैं, 500 हुआ आपका, तो 500 हुआ, इसका 10% कितना हुआ, 50 रुपीज, तो 500 रुपीज आपका 50 रुपीज आपका डिलाइंस में चला गया, ठीक है, अब आपका 50 रुपीज आपका 50 रुपीज इसमें चला गया, मतलब आप देखो, 500 अगर इन्वेस्ट कियो मार्केट में, मुचल फंड में, तो वो मुचल फंड में किस तरी किसे डिस्टिब्यूट हुआ आपका वैसा, रिलाइंस में गया है 50 परसेंट, यह एक्जामपल है, यह hypothetical example है, आप इसको समझना, मैं example लेकर समझा रहा हूँ, क्योंकि अभी आपको समझना है, यह mutual fund काम कैसे करता है, तो mutual fund क्या काम करता है, आपका mutual fund आपको यह allow कर देता है, कि आप कम पैसे में भी अपना diversified portfolio बना सकते हो, और सब company के growth में participate कर सकते हो, बस इतना सा, तो हम ल 25 रूपीज हुआ, तो इस तरीके से आपका पैसा ब्रेक होके, मैं एक बार थोड़ा सा clean करता हूँ, चार्ट को अपको अच्छे से समझाता हूँ, तो mutual fund क्या कि आपका यह जो पैसा है ना 500, इस पैसा को ब्रेक करके, पार्ट पार्ट ब्रेक करके, यह sub companies में आ गया, ठीक ब्रेक होके, धीरे-धीरे, sub companies में चला गया, reliance में भी चला गया, HDFC में भी चला गया, और DMART में भी चला गया, तो problem कैसा all हुआ, जो stock 2600 का था, जिसको मैं directly अगर खरीदने जाता तो 2600 का मिलता, मेरे को, एक stock खरीदने के लिए 2600 चाहिए होता, तो वहां मैं 500 से यह तीनो stock में invest कर चुका हूँ, मैंने क्या बोला, जहां आपको 2600 चाहिए था, बस reliance के लिए, 1600 चाहिए था, HDFC बैंक के लिए, DMART के लिए 3000, इतना पैसा चाहिए था, वहां आप इस 500 रुपीज से, तीनों company के growth में participate कर चुके हो, और आपका portfolio diversified भी हो चुका है, reliance अगर गिरेगी तो HDFC बचाएगी, HDFC गिरेगी तो DMART बचाएगी, समझ गए, जबकि weight is थोड़ा change है, बट ये basic सा concept है, किसका mutual fund का, मैं एक वर समरी दे दूँ, तो mutual fund क्या करती है, हम लोग को ये allow करती है, कि आप छोटे parts में पैसा लगा के, सारे company में पैसा किस तरीके से लगा सकते हो, व आप अपना बड़ा पैसा, आप अपना बड़ा पैसा को, तो mutual fund हम लोग को ये बताती है, कि आपका जो छोटा सा पैसा है, जो 500 है, जिसमें market में कुछ नहीं हो रहा था, उस पैसा को आप कैसे market में लगा के growth में participate कर सको, और ये पैसा आपका हर सब stock में लग जाएगा, ठी lines हो, TCS हो, HDFC हो, Britannia हो, PD right हो, Hindustan Unilever हो, सब सारे stock में लगेगा, ठीक है न, अब ये stock कौन decide करेगा, तो ये decide करेगा, fund manager, अब आजाते हैं, आप समझ के mutual fund करती क्या है, क्या problem solve करीए, mutual fund पता चल गए आपको, mutual fund क्या problem solve करीए, वो आपको पता चल गए, अब समझते हैं और समझ लेते हैं, एक चीज और समझ लेते हैं, एक होता है AMC, ठीक है, AMC मतलब क्या होता है, Asset Management Company, अब Asset Management Company क्या होता है, चलो example से देख लेते हैं, मैं बताते दूँगा, अब आपको समझेगा नहीं, तो पहले मैं clean करूँ शार्ट को, ठीकते है, AMC, Top AMCs in India, तो देखो, तो तो देखो, कितनी सारी AMCs हैं इंडिया में, HDFC Mutual Fund, SBI Mutual Fund, Aditbilla Sun Life, Kotak Mahindra, Axis Mutual Fund, Nippon, UTI, IDFC, DSP, ICICI, Potential, अब यह AMCs क्या है, तो देखो, AMCs क्या है न, जो भी fund आप चूज करते हो, वो उसकी एक fund house होती है, ठीक है, जैसे आप अगर कोई भी mutual fund में इंवेस्ट करने जाते ह तो मारकेट में, तो आपको कौन-कौन से company के mutual fund मिलेंगे, माल लो कि example समझ लो, माल लो कि आपको splendor खरीदना है, ठीक है, माल लो कि आपको splendor खरीदना है, तो वो किस company का है, वो है hero motocop का, ठीक है, वो है hero motocop का, अब माल लो आपको pulser खरीदना है, ठीक है, आपको खरीदन विंडिया में बजाज आपरेट करती है अपको पता है तो ठीक है नहीं पता है तो समझे लो Sprender मेरा product हुआ тор Hiro Motor Cop मेरी company हुई Pulser मेरा product हुआ Bajaj Auto मेरी company हुई तो उसी तरीके सा है कि इस पर चूज करोगे तो fund आप चूज करोगे लेकिन वो किस company की रहेगी वो ये सारे company की रह सकती है ठीक है, product आप चूज करोगे, बट company majorly ये है इंडिया में, ठीक है न, ये company majorly इंडिया में, तो AMC क्या होता है, अब आज आते अपने वापस हम लोग कहा थे, ये कुछ लोग है इनके पास पैसा थोड़ा सा surplus है इनको ये पैसा लगाना है share market में ये, तो ये सोच रहे हैं कि हम लोग share market में या directly नहीं जाते है रिस्क भी है, और मेरे पास पैसा भी कम है monthly मेरे पास 500 ही है तो मैं reliance के stock में तो कर नहीं पाऊंगा तो चलो, mutual fund में चलते है अब हम लोग example कौन से mutual fund का लेंगे तो हम लोग यहाँ पर example ले लेते हैं किसका, HDFC का चलो, HDFC के example ले लेते है HDFC, AMC के example लेते है ये हम लोग लिए HDFC, AMC के example अब, ये group of people थे 500 रुपीज पर हेड है इनके पास monthly, इनके पास surplus बच रहा है 500 पर मन्त, ठीक है 500 पर मन्त इनके पास surplus है तो ये क्या चारे कि मैं market में पैसा डालूँ अब ये आते हैं HDFC, AMC के पास की भाई, HDFC, AMC तुमारे पास कौन-कौन सा funds है तुम बताओ तो ये बोले कि मेरे पास ये funds है ये funds है, ये funds है बहुत सरा funds होता है इनके पास हम लोग वो सब चीज़ डिसकस करेंगे बाद में क्योंकि ये introduction वीडियो है तो इनके पास बहुत सरा fund है तो अब ये लोग decide करेंगे कि यार में को कौन सा fund चाहिए तो इसको number ABC कर देते है तो ये decide करते हैं कि में को C fund चाहिए माल लोग कि ये अपना risk appetite देखे, duration देखे, goal देखे काफी चीज़ देखे तो ये लोग क्या decide करते हैं कि हम लोग को HDFC से C fund चाहिए ठीक है माल लो C fund चाहिए लेट से C fund इनको पसंद आ गया ये fund का कुछ नाम होगा ये समझेंगे बात में बट example समझो कि काम कैसे कर रहा है तो इन लोग के पास 500 था ये आ गया fund C के पास अब fund C को manage कौन करेगा देखो fund C में मैंने आप लोग को क्या बोला मैंने एक example लिया था जहांपे Reliance थी और HDFC Bank थी और DMART थी वहाँ पर मैंने कुछ वेटेज दिया था 10% का इसको दिया था 8% का इसको दिया था 5% का वो वेटेज कौन देता है fund manager ये वेटेज देता है fund manager ठीक है अब ये fund manager यार काफी पढ़ा लिखा होता है ठीक है ना इसके बस काफी साली degree रहती है finance की तो ये पढ़ा रहता है MBA रहता है CFA रहता है FRM रहता है और इसके बस काफी degree रहती है experience भी रहता है तो ये fund manager क्या करता है ये fund manager आपका choose करता है कि आपका जो 500 है आपका जो 500 है ये कौन सी company में ये 500 का कितना part जाएगा मतलब ये basically percent decide करता है ये 500 का कितना percent कौन से company में जाएगा ये fund manager decide करेगा ठीक है आपका C fund का देखो आप जो C fund choose की हो उस C fund में fund manager रहेगा एक भी हो सकता है fund manager ये दो भी हो सकता है ठीक है ये depend करता है तो ये C fund का एक fund manager रहेगा हम लोग यहां पर एक ही ले रहे है तो इस C fund का एक fund manager रहेगा अब वो fund manager क्या decide करेगा कि आपका जो है 500 उसका कितना percent मैं कौन से company में डालू यहां पर आपका introduction का main point है ठीक है न ये 500 का मैं कितना percent कौन से company में डालू ये decide करने वाला होता है fund manager ठीक है fund manager ये काम क्यों करता है तो या देखो fund manager को hire करती है AMCs ठीक है न AMCs हमने example लिया था HDFC का ठीक है हमने example लिया था HDFC AMC का लेकिन इसको इस fund manager को बहुत लोग hire करता है मतलब एक ही fund manager इंडिया में नहीं होगा अब समझो इस बात को fund manager बहुत सारे होते और हर AMCs उन लोग को hire करती है ICICIB करेगी XSB, SVIB समर्लब सारे fund manager hired रहते हैं AMCs के दोरा काफी सारी AMCs है तो काफी सारे fund manager भी रहते है हर company का अपना अलग fund manager रहता है और जैसे एक चीज़ मैं आपको और बता तो जैसे मान लो कि मैंने क्या बोला था? HDFC AMC का example लिए थे अब मैंने क्या बोला था? HDFC AMC के बहुत सारे fund है ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है तो ये सारे number of funds है तो हर fund का अलग fund manager रहेगा ठीक है? इस fund का अलग fund manager इस fund का अलग fund manager इस fund का अलग fund manager मतलब आप समझ रहे हो, जितना भी फंड से HDFCM के पास, सब का फंड मैनेजर अलग रहेगा, क्योंकि देखो, सब फंड में अलग कॉर्पस है, सब फंड में अलग कॉर्पस है, मान लोग की इस फंड का AUM है, एक टम होता है AUM, ठीक है AUM, AUM क्या होता है, asset under management, मतलब फंड के पास कितना पैसा, लेट से 50,000 करोड, ठीक है न, यह बहुत extraordinary नमबर नहीं है, इतना रहता है, मान लोग 50,000 करोड इस फंड के पास, तो इसका फंड मैनेजर अलग रहेगा, दूसरे वाले फंड मैनेजर के पास है, दूसरे वाले फंड मैनेजर के पास है, यह फंड मैनेजर इस फंड को मैनेज करेगा, तो आप सोचो कि इतना पैसा रहता है क्या, कुछ एक्जामपल देने के लिए पता रहे हो, क्या कि 50,000 करोड है, मतलब 25,000 करोड है, 15,000 करोड है, ऐसे एक्जामपल का नमबर है क्या, तो नहीं, यह बिलकुल भी एक्जामपल का नमबर नहीं है, इतना पैसा होता है, मैं आपको चलो बताता हूँ, हम लोग जो एक्जामपल लिए थे, देखो, यह क्या है, December 21, ठीक है, यह डेटा है December 21 का, अब December 21 में देखें, तो HDFC AMC, कहां पे HDFC AMC, यहां पे मेरी HDFC AMC, ठीक है, HDFC AMC के पास total कितना पैसा था, इसके जितने भी funds है, HDFC AMC के, सारे fund का अगर हम AUM एड कर दे, मैंने क्या बोला, सारे fund का अगर हम asset under management, मतलब एक fund के पास इनकी कितना पैसा है, और इनके सारे fund को एड कर दे, तो इनके पास total AUM है, देखो, 110,000, 100,000, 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 100, 4,00,000, 100,000, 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 100,000 तो यह इनका AUM है, मतलब अगर SBI का कितना है 4,31,000 करोड, तो SBI के पास बहुत सारा fund होगा, यह number of funds है, यह सारे fund का कितना पैसा है एक fund में, AUM, एक fund का AUM को एड़ करें, दूसरे fund के AUM से, मतलब बेसिकली सब का AUM अगर हम एड़ करतें, एक fund में कितना पैसा लगा हुआ है, तो total जो पैसा है, 2021 में जो data रिलीज हुआ था last, उसके according SBI के पास total AUM है 4,31,241 CR, ठीक है न, note करना, CR है यह, ठीक है न, 4,00,000 करोड है इनके पास, समझ रो कितना पैसा है, तो समझ गया अब यह concept, अब आजाते हैं हम लोग, तो वही होता है, जो यह लोग रहते हैं, यह डालते हैं पैसा market में, मतलब, यह डालते हैं पैसा mutual fund में, यह market में directly क्यों न डालते हैं, तो देखा था हमने, इनके पास है per head 500 रुपीज, ठीक है, stock है, एक stock महंगा है, diversification नहीं होगा, तो यह लोग mutual fund का सहारा लेते हैं, तो mutual fund माल लो कि HDFC AMC है, ठीक है, HDFC AMC है, तो इनके पास क्या रहेगा, इनके पास एक रहेगा fund manager इनका, माल लो कि इनको, let's say, fund A में पैसा डालना है, इसके पास मैंने बोला, काफी सारा fund है, ठीक है, A है, B है, C है, D है, E है, बहुत है, इन लोगों को डालना है fund A में पैसा, तो fund A का, एक fund manager रहेगा, यह क्या decide करेगा, percentage allocation, कितना percent कौन से, मतलब, इस रुपए का, कितना percent किस company में डालना है, यह fund manager decide करेगा, तो इसको क्या मिलेगा, यह fund manager क्या free में यह काम करता है, क्या, क्या fund manager यह काम free में करेगा, आपने बोला, बहुत पढ़ा लिगा fund manager हाँ, सय है, degree काफी सारा होता है, बहुत सय है, experience काफी السारा होता है, बहुत सही है, knowledge यह writing रहता है, हाँ, सही है, तो यह fund manager पर्रोज क्या free में काम करेगा, तो यह दिनिकम काम करता है, तो इसको पैसा कैसे मिलेगा, इसका concept ०े होता है expense ratio, और एक concept होता है expense ratio, यह expense ratio क्या होता है वाई, तो मैं बताता हूँ expense ratio क्या होता है, तो जब भी आप mutual fund में पैसा डालते हो, let's say 500 rupees डाल जो, हम लोग जो example यह थे वही लेकर चलते है, मैं आपको आने वाले video में बता हूँगा कि आपको minimum capital कितना डालना चाहिए, SIP में, मैं सब video है, तो आप introduction में देखो कि कैसे काम करता है, तो यह आप मैंने क्या बोला था कि 500 per head के पास है, तो यह हो आप, ठीक है यह हो आप, आपको पैसा डालना है market में, मतलब mutual fund में, ठीक है, mutual fund में आपको पैसा डालना है, तो ठीक हो, जब भी आप mutual fund में पैसा invest करोगा तो आपका 499.97 ही invest होगा, हमेशा, अगर आप 500 invest करते हो, तो आपका इतना पैसा ही invest होगा, लग भग, क्यों यह पैसा जो आपका कम दिख रहा है न, कितना कम दिख रहा है, यह 0.03 का जो difference है न, यह होता है fund का expense, जैसा कि इसका नाम ही है expense ratio, तो यह होता है fund का expense, यह एक तरह से salary बोल आप fund manager की, यह एक तरह से salary बोल रहो fund manager की, तो आप बोलोगे यह क्या बेवकूफो वाली video बना दियो, तो मैंने पूछा क्यों, तो तुम बोल रहे थी कि यार की fund manager बहुत पढ़ा लिखा होता है, fund manager बहुत पढ़ा लिखा होता है, ठीक है, काफी degree होती है, इसके पास, का कितना है, fund में काफी लोग पैसा डालते है, बस आप नहीं डाल रहे हो, ठीक है, यह आपका investment का इसको इतना पैसा मिला है, आपका, आप कितना ही contribute कर दोगे, एक AUM में, अगर 50,000 करोड का AUM है किसी fund का, तो आप इसमें 500 रुपे डाल के यह क्या contribute कर रहे हो, बताओ, तो इसका salary यह 50,000 करोड के अगर calculate करें, यह अगर 50,000 करोड के capital पे अगर calculate करें, तो यह number बहुत बढ़ा होगा, ठीक है, तो उसका salary लगबग भग भी तो लगग भग कितना होगा, मैं आपको बतावा, उसका salary लगबग भी तो लगग 40-50,Lac per annum होता है, ठीक है, उसका salary लग जितना investment है उस fund में 50,000 CR, 60,000 CR, 25,000 CR, उस पर depend करता है उसका salary, आप वो छोटा-छोटा portion लेता है, आप से छोटा सा portion लिया, फिर किसी और से छोटा सा portion लेगा, आपके relative वाले investment से छोटा सा portion लेगा, मेरे से लेगा, मेरे family से लेगा, तो वो छोटा-छोटा जो portion लेता है न, वो उसका salary इतना बढ़ जाता है, ठीक है, वो salary calculate, पहले वो salary, वो जो expense जाता है, ये थोड़ा-थोड़ा, वो जाता AMC के पास, वो AMC क्या करती है, वो AMC आपके जो expense वाला जो पैसा है, वो AMC उसको salary megan worker के लिए देती है, fund manager को ठीक है, तो चलो मैं आप summarize कर दूँ वीडियो को, introduction हमारा इतना ही था, तो मैं आप वीडियो को summarize करूँगा हमने क्या starting to discuss किया ये कुछ लोग है इनके पास है 500 रुपीज पर मंत्र invest करने के लिए, तो ये सोचते हैं कि मैं market में invest करूँ ये सोचते हैं कि मैं market में invest करूँ market में क्या problem आई एक stock भी अगर ले अगर एक stock की भी बात करें, तो इतना costly है कि 500 रुपीज में stock नहीं आ पाएगा ये problem आ गई, तो यहाँ पे जन्म हो गया mutual fund का example लेके समझ रहे है यहाँ पे आगे हमारा mutual fund as a मसीहा, अब mutual fund क्या बोल रहा है हाँ ठीके भाई, तुम अपना 500 रुपी लाओ ना मैं reliance में भी लगा दूँगा, HDFC में भी लगा दूँगा, डीमाट में भी लगा दूँगा टाटा मोटर्स में भी लगा दूँगा, सुजूकी हो गया, mutual fund के पास काफी सारा fund है, ठीक है लेट से आपने fund चूज किया, fund A, अब fund A के पास एक fund manager है, fund manager बहुत expert है, तो यह जो आपका 500 था, mutual fund क्या guarantee दिया आपको, mutual fund आपको यह assurance देता है कि मैं आपका 500 रुपे हर company में लगा दूँगा, जो की possible नहीं था, direct market में, तो mutual fund का जो, यह जो आप mutual fund को 500 दिये हो, यह कितने percent, इस 500 का कितना percent, 5%, 10%, 50%, 30%, पतलब कोई भी number, यह 500 का कितना percent, 500 का कितना percent मेरे कौन से company में जाएगा, वो decide करेगा कौन, यह यह मेरा fund manager, ठीक है, यह decide करेगा मेरा fund manager, 500 का कितना percent कौन से company में मैं डालूँगा, मतलब यह mutual fund डालेगा, reliance में, HDFC में, किसी भी company में, तो यह 500 का कितना percent reliance में जाएगा, 500 का कितना percent HDFC में जाएगा, यह कौन decide करेगा, यह हमारा decide करेगा fund manager, अब fund manager क्यों ये करता है fund manager का क्या फाइदा, तो मैंने जैसा बोला, आप अगर market में 500 invest करते हो, mutual fund में, तो वो आपको बस आपका investment होगा, 499.97 का ही, आपको units मिलेगा, अब units पगेदा discuss करेंगे अगरे वीडियो में, आपका इतना ही का investment होगा, तो ये 0.03 जो आया, जो remaining इतना का जो आपको नहीं मिला, value ये कहां गया, ये हो गया fund manager का salary ठीक है, ये fund manager का salary हो गया, बस इस तरीके से काम करती है mutual fund, तो mutual fund हम लोग का majorly यही फाइदा solve करती है कि आप छोटे से पैसे को आप अपना small capital, market में लगा सकते हो, उस में से उस capital से आप बड़े-बड़े stock में deal कर सकते हो, ठीक है ना, बड़े-बड़े stock में invest कर सकते हो, ताकि आप उसकी growth में participate कर पाओ इससे फाइदा एक और मिल जाता है जो की फाइदा होता है diversification का ठीक है इससे एक फाइदा आपको और मिलता है जो की फाइदा है diversification का ये बहुत जरूरी diversification है क्यों जरूरी है, थोड़ा से इस पर भी बात कर लेते हैं, माल लो कि आपके पास है लिट से 50,000 ठीक है, आपके पास है 50,000 अब बोलोगे यार में को रिलाइंस अच्छी लग रही है ठीक है भाई, रिलाइंस में लगा लो अब बोलोगे यार बिटान्या भी अच्छी लग रही है मैं बिस्किट खाता था बिटान्या को मेरे घर पे बच्चे भी खाते है बोलो कि Britannia अच्छी लग रिये, ठीक है, spelling को ignore करना, तो Britannia भी अच्छी है, अब आप बोलो कि एक काम करते हैं, 25K रिलाइन्स में लगा देते हैं, और Britannia में 25K लगा देते हैं, ठीक है, लगा दिये 25-25K, पैसा हो गया, खतम, अब देखो, अब रिस्क कितना जादा है, अ पूरा गया न, समझ रहे हो, दो ही स्टॉक में पैसा लगाया हो, 50,000 तो पूरा गया, अब ये रिस्की और कब हो जाता है, माल लो कि आप 50,000, बस एक ही स्टॉक में लगा दियो, रिलाइन्स में, माल लो कि 50,000 आप विदाउट डिवर्सिफिकेशन बस एक ही स्टॉक में अपर सर्कीट में हो जाए, क्यों, क्योंकि आप याद एक तरह से गैंबलिंग कर लिए हो, 50,000 जो था पूरा पैसा लगा दि रिलाइन्स में, अब माल लो की रिलाइन्स कल 2% क्रेश कर जाती है, मतलब गिर जाती 2%, तब तब को लोस्त होगा, माल लो की 5% गिर गई, और व तो mutual fund diversify कैसे करती है, तो इनके portfolio में हमेशा companies 10-15 रहती है, ठीक है न, 10-15 companies इनके portfolio में हमेशा रहती है, बड़ी-बड़ी company रहेंगी, छोटी companies भी रहेंगी, तो आपको कैसा होगा, diversification का फायदा मिलेगा, reliance गिलेगी, तो HDFC ऊपर चली जाएगे, HDFC गिलेगी, तो Britannia ऊपर चली जाएगी, बिटानिया गिरेगी, पीडियाइट ऊपर चली जाएगे, Tata Motor सूपर चली जाएगी, Tata Motors नीचे जाएगी, INFOSIS गिलेगी, TCS सूपर चली जाएगी, समझते हैं बाद कितना example लो, कशी हा इस पूरस का लिए ओठ वर कि लेगिregई वर है से पर यह दस कंपनी हो एक न जाजी हम बाकी इसा कंपनी टेंट अंधी कर्च करेंगी समझ रहे हो, सारी company crash करेगी ऐसा हो भी नहीं सकता है आपको क्या लगता है, सारी companies crash कर जाएगी तो economy चलेगी, नहीं चलेगी economy, समझे, बहुत बड़ा game में share market economy नहीं चलेगी वैसे, सारी बड़ी-बड़ी company नहीं खतम हो जाएगी, तो economy नहीं अगर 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 बरबाद हो जाती तो क्या इंडिया बरबाद हो जाएगी नहीं, इंडिया बरबाद नहीं होगी हाँ, डिंट पड़ेगा, ये में को लगता है, पक्का होगा ये, क्योंकि बहुत बड़ी companies है, इनकी काफी infrastructure वगेरा का company है, power का company है, ठीक है न, इन लोग FMCG सेक्टर में भी घुसेव हैं, आपको पता होगा अधानी, विलमर वगेरा, तो टिंट तो पड़ेगा बट क्या इंडिया बरबाद हो जागी नहीं, बट अगर वही चीज़ है न, अगर आप diversified, अगर आप देखो, वही हिंडन बक का जब रिपोर्ट आया, जब भी हिंडन बक का रिपोर्ट आया, अगर आप सिर्फ अधानी के company में पैसा लगाया वे हो, without diversification, तब आपका अगर 50 लाग का portfolio है, माल लोग की यार, बड़े बड़े लोग कर रहता, आप बोलोगे यार, मेरा नहीं है, आपका नहीं है, माल लोग आपका 50K का, ये चलो, एक्जांपल लेते 50K का, अगर आपका 50K का portfolio है, without diversification, आपका तो वह पैसा आधा हो गया होगा, क्योंकि 50% crash कर ग AFC, ICICI Bank, Axis Bank, IDFC, बहुत सारी companies है, ठीक है, तो अगर आप ये पैसा diversified way में लगाते, तब अदानी के fall से क्या आपको problem होता, जहां पे अदानी 50% गिरी थी, अगर आपके portfolio में अदानी होता, तो वह कितना percent fall दिखा था, max to max 5%, ठीक है, या 6%, डिपेंड करता आप कितना weightage ड से 6% का, ठीक है न, ये guaranteed नहीं है, बट वही है कि आप asset allocation किस तरीके से किये हो, ठीक है, आपका allocation किस तरीके से, कितना percent डाले थे अदानी में, तो अगर ये काम mutual fund करती है, ये allocation का काम अगर mutual fund का fund manager करता है, तो बहुत बहुतरीन तरीके से करता है, क्यों obviously यार वो पढ़ा लि तो ये सब चीज़ के बारे हम discuss करेंगे कि कौन सा fund risky होता है, कौन सा fund less risky है, कौन सा fund में किस तरीके का risk आता है, ठीक है न, sector में कौन सा fund पैसा लगाता है, specific sector होता है, जैसे IT sector होता है, thematic fund बोलते है, equity में पैसा कौन-कौन सा equity fund होता है, debt fund कौन-कौन सा होता है, nifty अगर 15,000 ह ठीक है, mutual fund में पैसे डाल दो, क्या Nifty 18,000 है, यहां पे भी पैसे डाल दो, हाँ डाल दो, क्या इस वाले fund में डालना है, जहां पे मैंने 15,000 Nifty तो उस fund में डालना है, यहां पे वो 18,000 पे वो वाला fund में को नहीं choose करना है, ठीक है, अब आप बोलोगे, यार में को savings का interest चाहिए आप बोलोगे, यार में को एक दम safe return चाहिए, क्या saving के लिए कोई mutual fund है, हाँ है, मेरे को यार FD को beat करना है, क्या FD को beat करने के लिए कोई mutual fund है, हाँ है, बोलोगे यार ये दोनों है क्या, हाँ है, safe है, हाँ, safe है, बहुत जादा safe है, ठीक है, मैं बुल लिखना हूँ, बहु बहुत सारे mutual fund, आपको पता भी नहीं चलेगा, equity वाला तो मैंने आपको example दे दिया, ठीक है न, equity वाला तो मैंने आपको example दे दिया, एक saving का जो आपका return है, 3%, 3% जो आपको saving पे मिलता है, पैसा रखे रखे, उस category का भी mutual fund है हमारे पास, overall बहुत सारे mutual fund है, हमारे पास बहुत सारे mutual fund है, तो important क्या होता है? how to choose mutual fund, ठीक है न, how to choose mutual fund, तो इस वीडियो को हम यहाँ पर close करते हैं, मैंने यहाँ पर आपको क्या बताया? मैंने आपको यहाँ पर introduction بتाया, मैंने आपको introduction मता दिया mutual fund का, है, ठीक है, mutual fund होता क्या है, किस तरीके से mutual fund काम करता है किस तरीके से fund manager को salary मिलती है, आप mutual fund का existence क्यों है, क्यों इतना demand है सब बोलते है mutual fund सही है, यार reason क्या है सही होने का, तो यही सही है कि आपका कम capital में भी आप market में participate कर सकते हो, ये इसलिए mutual fund सही है, एक छोटा निवेशक एक छोटा investor जिसका salary है यार 15,000 पर मंत, यार वो कहां से reliance का stock buy कर पाएगा यार, एक बात बताओ, इसको तो अपना घर का खरचा भी तो चलाना है ना, इसको अपना घर का खरचा भी तो चलाना है, ये कहां बिटानिया का 3,000 का share और 4,000 का share buy करेगा आप मैं को answer दो ये कहां बिटानिया का एक share buy कर पाएगा भले ये कितना भी biscuit खा लेता हो भले इसको बिटानिया कितना भी पसंद दो ठीक है ना, बट ये बिटानिया का share में इन्वेस्ट कर पाएगा तो इन जैसे के लिए बना है mutual fund तो क्या जिसका salary एक लाग पचास जारे वो mutual fund में नहीं invest करें आप भी करो, mutual fund आपके लिए भी है ठीक है ना, mutual fund देखो सब के लिए है बट mutual कौन सा fund आपको choose करना है मैंने क्या बोला, अब summary मैं देता हूँ वीडियो क्लोज करता हूँ mutual fund है सब के लिए अब mutual fund के बाद बहुत सारे fund है ठीक है, बहुत सारे category के fund है अब आपको कौन सा, आपकी income के according आपकी risk appetite के according आपके goal के according आपको ये fund खुद से choose करना है कि मेरे लिए यार ये fund अच्छा है तुमारे लिए ये fund अच्छा हो सकता है मेरे relative के लिए ये fund अच्छा हो सकता है मेरे friends के लिए ये fund अच्छा हो सकता है तो आपको as a investor as a investor ये आपको सोचना पड़ेगा कि मेरे लिए कौन सा fund अच्छा है mutual fund अच्छे होते हैं कर सकते हैं mutual fund में, depend करता है कि आप कितना पैसा invest करना चाहते हो, कितना आपका capital है, मतलब वही हो गया, risk appetite कितना है, goals कितना है, तो इस वीडियो को हम लोग close करते हैं, hope आपको introduction वीडियो अच्छा लगा होगा, कुछ doubt हो, कुछ doubt हो, तो आप comment section में comment कर सकते हो, mail करना हो, तो यहां पे आप कुछ feedback देना चाहते हो, feedback दे सकते हो, कुछ doubt हो, वह भी पूछ सकते हो, ठीक है, यहां पे आप mail भी हम लोग कर सकते हो, काफी लोग हम लोगों से जुड़े हैं, वो mail करते हैं regularly, कुछ premium member भी है, वो हमारे link से अपना account खोले हैं, DMAT account, तो उनको कुछ premium services भी द ताकि मैं और interesting तरीके से आप को समझाओ, तो ठीक है इस वीडियो का हम लोग close करते हैं, thank you